दोस्तों, वैसे तो लाइमलाइट में रहने के लिए फ़िल्म अभिनेत्रियाँ कई तरह की कंट्रोवर्सीज करती हैं, लेकिन फ़िल्म इंडस्ट्री में कुछ ऐसी actress भी रही हैं जिनकी लाइफ कंट्रोवर्सीज से भरी हुई है और इसमें से ज़्यादातर कंट्रोवर्सीज खुद ही उनके साथ जुड़ गई। दोस्तों, ऐसी एक अभिनेत्री हैं bollywood की सदाबहार actress rekha. bollywood की एवरग्रीन ब्यूटी rekha की पूरी ज़िंदगी किसी पहेली से कम नहीं है। rekha से जुड़े कई ऐसे राज हैं जिन्हें लेकर अक्सर सवाल तो पूछे जाते हैं, लेकिन जवाब कभी नहीं मिलते। अपने ऊपर लगने वाले हर इल्जामों और सवालों को लेकर rekha ने हमेशा चुप्पी ही साधे रखी। rekha की इसी गहरी खामोशी के नीचे दबा पड़ा है वो इल्ज़ाम भी, जब सुनील दत्त की पत्नी और संजय दत्त की माँ नरगिस ने rekha को चुड़ैल की संज्ञा दे दी थी। साथ ही साथ बेहद कड़वी नसीहत भी। अपमान का ये घूट भी rekha खामोशी के साथ बिना किसी शिकायत के पी गई थी। आज हम आपको rekha और नरगिस से जुड़े उसी किस्से के बारे में बताने जा रहे हैं। साथ ही इस वीडियो में हम आपको rekha के दो पति और कई अफेयर्स के बारे में बताएँगे। साथ ही आपको rekha की नेटवर्थ, कमाई का ज़रिया भी आपको बताएँगे। तो बने रहिए हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। दोस्तों, अगर फ़िल्म इंडस्ट्री के दो बिछड़े हुए प्रेमियों की बात हो और सबसे पहले बात rekha और अमिताभ की ना हो तो ये नाइंसाफी होगी। दोस्तों, rekha और अमिताभ बच्चन ने करीब 10 फ़िल्मों में साथ काम किया। इस दौरान दोनों की नजदीकियों के किस्से खूब गूंजे, लेकिन सिलसिला फ़िल्म के बाद दोनों का रिश्ता ऐसे मोड़ पर आ गया जहाँ से दोनों की राहें जुदा हो गईं और आज तक दोनों उन्हीं अलग अलग राहों पर चल रहे हैं। लेकिन इनके इश्क के किस्से आज भी खूब सुनाई देते हैं। बताया जाता है कि अपने पिता के दबाव में आकर अमिताभ बच्चन ने rekha को छोड़कर जया भादुड़ी से शादी कर ली, लेकिन दोनों के बीच का इश्क अमिताभ की शादी के बाद भी कई सालों तक चलता रहा। हालाँकि दोनों के रिश्तों का अंत काफ़ी दुखद था। बाद में बनी स्थितियों से एक समय ऐसा भी आया कि दोनों ही एक दूसरे की गले की हड्डी बन गए। rekha का दिग्गज अभिनेता अमिताभ बच्चन के साथ अफेयर खूब सुर्खियों में रहा, लेकिन दोनों दिग्गजों की प्रेम कहानी अधूरी रह गई। दोस्तों, अमिताभ बच्चन और rekha की प्रेम कहानी फ़िल्म दो अनजाने के सेट पर शुरू हुई थी और तब तक अमिताभ बच्चन की शादी हो चुकी थी। कहा जाता है कि इश्क में हारे अमिताभ और rekha चुपचाप rekha की फ्रेंड के बंगले पर मिला करते थे। काफ़ी समय तक अमिताभ बच्चन और rekha के अफेयर की किसी को कानो कान खबर नहीं हुई। मामला तब सामने आया जब फ़िल्म गंगा की सौगंध की शूटिंग के दौरान rekha का एक कोई स्टार उनके साथ गलत व्यवहार कर रहा था। अमिताभ बच्चन से यह देखा नहीं गया और उन्होंने अपना आपा खो दिया। सेट पर मौजूद लोगों को अमिताभ बच्चन की इस हरकत से यह अंदाज़ा हो गया कि अमिताभ बच्चन और rekha के बीच कुछ चल रहा है। इसके बाद से अमिताभ बच्चन और rekha की प्रेम कहानी की खबरें सुर्खियों में आने लगी। हालाँकि दोनों इस बात से इनकार करते रहे, लेकिन मीडिया में भी उनके अफेयर की खबरें छपने लगी थी। मीडिया में तो यहाँ तक खबर आ गई थी कि अमिताभ बच्चन और rekha ने चुपचाप शादी कर ली है।
दोस्तों, अमिताभ बच्चन और rekha की प्रेम कहानी की खबरें तब और मशहूर हो गईं जब ऋषि कपूर और नीतू सिंह की शादी में rekha सिंदूर लगाकर और मंगलसूत्र पहनकर पहुँच गई थीं। शादी में मौजूद लोगों को rekha का ये नया अवतार अजीब लग रहा था और हर कोई आपस में rekha की ही बात कर रहा था। लोगों का शक तब और बढ़ गया जब rekha शादी में मौजूद अमिताभ बच्चन के पास पहुँच गई और उनसे बातें करने लगी। उस शादी में जया बच्चन भी मौजूद थीं। कुछ समय तक तो जया शांत रही, लेकिन फिर उनसे सहन नहीं हुआ और चुपचाप सिर झुकाकर रोने लगी। ये सब देखकर rekha शादी से निकल गई। दोस्तों, फिर वो दौर आया जब सब कुछ हद से पार हो गया। अमिताभ और rekha की नजदीकियाँ काफी बढ़ चुकी थीं। इंडस्ट्री में हर कोई इन्हीं की चर्चा कर रहा था और उस वक्त जया बच्चन वो कोशिश करती थीं जिससे दोनों को दूर रखा जा सके। रिपोर्ट्स के मुताबिक एक बार तो जया ने rekha को फिल्म तक से निकलवा दिया था। ये फिल्म थी राम बलराम। जब जया को पता चला कि इस फिल्म में अमिताभ के साथ rekha भी काम कर रही हैं, तो उन्होंने फिल्म के प्रोड्यूसर टीटू से बात की और वो जया अच्छे दोस्त थे। तब जया ने उनसे rekha को हटाकर किसी और अभिनेत्री को लेने की अपील की और टीटू मान भी गई। rekha को हटाकर फिल्म में जीनत अमान को साइन कर लिया गया। जब rekha को बात पता चली तो वो मेकर से मिलने पहुँची और उनके सामने ऐसा ऑफर रखा कि rekha की फिल्म में दोबारा एंट्री हो गई। दरअसल rekha ने मेकर से कहा कि वो इस फिल्म में फ्री में काम करेंगी, जिसे फिल्म के निर्माता दरकिनार नहीं कर सके। rekha ने आखिरकार फिल्म की शूटिंग शुरू कर दी। वहीं जब ये बात जया को पता चली तो वो गुस्से से आग बबूला हो गई और एक दिन बिना किसी को बताए सेट पर आ पहुँची। जब उन्होंने सेट पर अमिताभ और rekha को बात करते हुए देखा तो उन्हें इतना गुस्सा आया कि वो दोनों के पास गई और rekha को एक जोरदार तमाचा जड़ दिया। ये देख सेट पर मौजूद हर कोई दंग रह गया था। वहीं पास में ही खड़े अमिताभ ने भी उस वक्त कुछ नहीं कहा और वे सेट से चले गए। अमिताभ बच्चन से अलग होने के बाद rekha का नाम अभिनेता विनोद मेहरा के साथ खूब सुर्खियों में रहा। दोस्तों, वो दौर 1977 का था जब rekha मांग में सिंदूर भरकर और मां बनने की खबरें मीडिया में देकर अमिताभ से रिश्ता जग जाहिर करने में लगी थी। दूसरी तरफ जया शांति से अपने परिवार को बिखरने से बचाने का प्रयास कर रही थी। एक दिन अमिताभ जब किसी अपने शूटिंग के सिलसिले में मुंबई से बाहर थे, उस दिन जया ने rekha को फोन किया। जया का फोन उठाते हुए rekha सोच रही थी कि जया भला बुरा सुनाएँगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। जया ने फोन करके rekha को अपने घर डिनर पर बुलाया। rekha सोच रही थी कि जया अपने घर बुलाकर उन्हें बेइज्जत करेंगी और रोना पीटना मचेगा। रात के वक्त rekha सज धज कर जया के घर पहुँची। rekha के मुकाबले जया बिल्कुल सादे कपड़ों में थी। उन्होंने rekha का स्वागत किया और ढेर सारी बातचीत की, लेकिन इस बातचीत में अमिताभ का जिक्र बिल्कुल नहीं था। जया ने rekha को अपने घर का इंटीरियर दिखाया, गार्डन दिखाया और काफी सत्कार किया। डिनर के बाद जब rekha घर लौटने लगी तो उन्हें विदा करते हुए जया ने खास बात कही, जिसे सुनकर rekha के पैरों तले जमीन खिसक गई। जया ने दरवाजे पर rekha से कहा, चाहे कुछ भी हो जाए मैं अमित को नहीं छोड़ूँगी। इस डिनर के बाद एकाएक अमिताभ की जिंदगी काफी बदल गई। उन्होंने rekha से दूरी बना ली क्योंकि उन्हें पता चल चुका था कि जया उनके और rekha के बारे में जान गई हैं, लेकिन परिवार की खातिर वो मुँह नहीं खोलेंगी।
जानकार ये कहते हैं कि अगर जया वो डिनर न करती तो शायद आज rekha उनकी ज़िंदगी में दूसरी औरत बनने में सफल हो गई होती। दोनों के बीच प्यार के चर्चे भी फिल्मी गलियारों में खूब चर्चाओं में रहे, लेकिन इस प्यार को भी अपनी मंजिल नहीं मिल पाई। 1990 में उनकी मुलाकात दिल्ली के बिजनेसमैन मुकेश अग्रवाल से हुई और rekha उन्हें अपना दिल दे बैठी। rekha और मुकेश की मुलाकात दोनों की एक कॉमन फ्रेंड के चलते हुई थी। पहली मुलाकात में मुकेश अग्रवाल rekha को पसंद नहीं आए थे, हालाँकि बहुत जल्दी दोनों को एक दूसरे से प्यार हो गया। एक माह के भीतर ही दोनों का प्यार इस तरह परवान चढ़ा कि दोनों ने शादी करने का फैसला कर लिया और जुहू के मुक्तेश्वर देवालय मंदिर में शादी कर ली। लेकिन उनकी ये शादीशुदा ज़िंदगी ज़्यादा लंबी नहीं चल पाई। शादी के छह महीने के बाद ही rekha ने तलाक की अर्जी दे दी। तलाक के कुछ समय बाद ही यानी उन्नीस सौ इक्यानवे में मुकेश ने आत्महत्या कर ली थी। मुकेश अग्रवाल अपने बिज़नेस को लेकर पहले से ही परेशान थे। वहीं rekha से तलाक के बाद भी अपनी ज़िंदगी में और अधिक परेशान हो गए थे। मुकेश काफ़ी तनाव में आ गए थे और उन्होंने अपने ही हाथों अपनी जान ले ली। मुकेश ने तलाक के कुछ महीनों बाद अपने फार्म हाउस पर rekha के दुपट्टे से फांसी लगा ली। उन्होंने एक सुसाइड नोट भी छोड़ा था। बताया जाता है कि सुसाइड नोट में यह स्पष्ट नहीं था कि मुकेश ने आत्महत्या क्यों की थी। मुकेश ने सुसाइड नोट में लिखा था कि वे चाहते हैं कि उनका भाई आकाश बजाज, जो कि मुकेश का मनोचिकित्सक भी था, वही उनके दोनों बच्चों की देखभाल करे। वहीं rekha के लिए मुकेश ने सुसाइड नोट में लिखा था कि rekha कमाने में सक्षम है और मेरी संपत्ति में से उन्हें कुछ नहीं मिलेगा, मैं उनके लिए कुछ भी छोड़कर नहीं जा रहा हूँ। अभिनेत्री rekha के जीवन पर लिखी गई किताब rekha कैसी पहेली जिंदगानी के लेखक यासिर उस्मान के अनुसार मुकेश अग्रवाल ने rekha को उनकी प्रॉपर्टी में कोई भी हिस्सा नहीं देने की बात भी अपने सुसाइड नोट में लिखी थी। वहीं मुकेश के भाई और उनके दोस्त पूर्व पुलिस कमिश्नर नीरज कुमार ने बताया था कि मुकेश की मौत के बाद rekha ने कभी कुछ नहीं लिया। वो लोग rekha पर पैसों के लिए मुकेश से शादी करने का आरोप लगाते हैं। उन्हें बता दें कि rekha ने हमसे कभी कुछ नहीं मांगा। rekha का नाम अक्सर शादीशुदा मर्दों के साथ जोड़ा जाता था। अमिताभ बच्चन के साथ तो उनका रिश्ता bollywood के सबसे चर्चित और विवादित लव अफेयर्स में शामिल होता है। इसके अलावा rekha का नाम राज बब्बर, जितेंद्र, धर्मेंद्र और यहाँ तक कि सुनील दत्त के साथ भी जुड़ा। उन दिनों में rekha की छवि इंडस्ट्री में उस औरत की बन गई थी जिसे शादीशुदा मर्दों की गृहस्थी के लिए खतरा बताया जाता है। कई बार rekha के लिए अति कामुक, सेक्स किटन और आदमखोर जैसे भद्दे और सस्ते शब्द भी इस्तेमाल किए जाते थे। लेकिन rekha को इन सबसे कोई फर्क नहीं पड़ता था। उसी दौरान rekha का नाम सुनील दत्त के साथ भी जोड़ा जाने लगा और इसी वजह से rekha को नरगिस के निजी हमले का शिकार भी होना पड़ा। सुनील दत्त और rekha ने तब प्राण जाए पर वचन न जाए और नागिन जैसी फ़िल्मों में साथ में काम किया था। सुनील दत्त और rekha की नजदीकियों की खबरें जब नरगिस तक पहुँची, तब वो ज़बरदस्त भड़क गई थी। गुस्से में नरगिस ने rekha को ऐसा कुछ कह दिया था जो शायद कोई और कभी भी बर्दाश्त नहीं कर पाता। rekha के ऊपर तंज कसते हुए नरगिस ने कहा था, वो मर्दों को ऐसे संकेत देती है जैसे वो बड़ी आसानी से उपलब्ध हो सकती है। कुछ लोगों के लिए वो किसी चुड़ैल से कम नहीं है। नरगिस इतने पर ही नहीं रुकी। उन्होंने आगे कहा कभी कभी मुझे लगता है कि मैं उसे समझने लगी हूँ। मैंने अपनी ज़िंदगी में ऐसे कई बच्चों के साथ काम किया है जिन्हें मनोवैज्ञानिक परेशानियाँ होती हैं और मुझे लगता है कि उसे किसी मज़बूत मर्द की ज़रूरत है।
गौर करने वाली बात यह है कि जिस वक्त नरगिस ने rekha पर यह ज़बरदस्त जहरीले कटाक्ष किए थे, तब rekha की उम्र महज 22 साल थी। हालाँकि rekha ने कभी नरगिस के उन तंजों पर कभी कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन हाँ, आगे चलकर rekha का नाम सुनील दत्त और नरगिस के बेटे संजय दत्त के साथ भी जुड़ा था। संजय दत्त और rekha ने एक फ़िल्म में काम किया था, जिसके बाद दोनों के अफेयर के चर्चे गॉसिप्स मैगजीन में छा गए थे। यहाँ तक कि यह भी कहा जाने लगा था कि दोनों ने मंदिर में जाकर गुपचुप शादी कर ली है, लेकिन संजय ने एक प्रेस नोट रिलीज़ पर rekha संग अपने अफेयर की इन खबरों को सिरे से नकार दिया था। rekha आज भले ही दूर हो, लेकिन उनका लाइफस्टाइल आज भी राजसी ही है। इंटरनेट पर मौजूद आंकड़ों के हिसाब से rekha की संपत्ति 40 मिलियन डॉलर की है। rekha की सिक्योरिटी के बारे में बताया जाता है कि वो बहुत टाइट सिक्योरिटी के बीच रहती हैं। इतना ही नहीं, कहा यह भी जाता है कि उनके घर के दरवाजों में ऐसे लॉक्स लगे हुए हैं जो मशीनों के द्वारा ही खुलते हैं और हर कोई उसे नहीं खोल सकता। बांद्रा स्थित rekha के आलीशान बंगले के बाहर बैम्बू वॉल लगाकर उसे सुरक्षित किया गया हुआ है। इतना ही नहीं, जब rekha कपिल शर्मा के शो में आई थी, तब उन्होंने भी rekha के घर की सुरक्षा के बारे में बताते हुए कहा था कि उनके घर के अंदर कई बॉडीगार्ड्स हैं जो उनसे मिलने वाले मेहमानों को घर के अंदर तक लेकर जाते हैं। बांद्रा स्थित उनके आलीशान बंगले के अलावा उनके पास बीएमडब्ल्यू से लेकर एक्सयूवी जैसी लग्जरी गाड़ियाँ हैं। बता दें कि आज रॉयल ज़िंदगी जीने वाली rekha ने आर्थिक परेशानी का सामना भी किया है। इसके चलते rekha को तेलुगु की बी और सी ग्रेड फ़िल्मों में काम करने के लिए मजबूर किया गया। आज एवरग्रीन कही जाने वाली rekha को अपने सांवले रंग की वजह से ही bollywood के शुरुआती दिनों में काफ़ी परेशानी हुई थी। bollywood में भी कई लोग उनके रंग के चलते उन्हें बदसूरत मानते थे। बता दें कि उनकी ज़िंदगी काफ़ी परेशानियों से भरी रही। उनके पिता ने चार शादियाँ की थी, लेकिन rekha की माँ से कभी शादी नहीं की और इस वजह से rekha को अपने पिता से नफरत थी। rekha अपने पिता से इतनी नफरत करती थी कि उनके अंतिम संस्कार में भी नहीं गई थी। rekha से जुड़ा एक विवाद साल उन्नीस सौ छियानवे में देखने को मिला, जब अभिनेत्री ने एक मैगजीन कवर के लिए काजोल के साथ एक ही स्वेटर में जमकर पोज दिए। दोनों अभिनेत्रियों के ये फोटोशूट इतना बोल्ड था कि वो दर्शकों को बिल्कुल रास नहीं आया और देखते ही देखते इस पर एक नया विवाद खड़ा हो गया। rekha और काजोल दो अलग अलग पीढ़ियों की दो अभिनेत्रियाँ हैं। दोनों का यूँ पहली बार एक साथ आना हर किसी के लिए काफ़ी हैरान करने वाला था, लेकिन इससे भी ज़्यादा हैरानी rekha और काजोल को एक ही स्वेटर के अंदर देखकर हुई। जी हाँ, बीटा उनकी दो सुंदरी rekha और काजोल एक साथ सिने ब्लिज पत्रिका के कवर पेज पर दिखाई दी थीं, जिसके लिए दोनों अभिनेत्रियों ने एक अंतरंग स्टाइल में एक साथ जमकर पोज दिए थे। यहाँ तक तो सब ठीक था, लेकिन जैसे ही हमारी नजर दोनों के ऊपर पड़ी तो हमने देखा कि दोनों ने अंदर कुछ भी नहीं पहना था और खुद को एक ही स्वेटर में फिट किया हुआ था। इस फोटोशूट के सामने आते ही सुर्खियों के बाजारों में एक अजीब सा हड़कंप मच गया था। दोनों के इस कदम की काफी चर्चा हुई। दोनों के ओवरऑल लुक की बात करें तो rekha और काजोल ने इस दौरान पिंक ऑफ शोल्डर स्वेटर चुना, जिसके साथ सटल मेकअप और खुले बाल उनके इस लुक को कंप्लीट कर रहे थे। हालाँकि इस फोटोशूट में कुछ भी वल्गर नहीं था, लेकिन ये उन दिनों इतनी अतरंगता भी कई लोगों के लिए एकदम घटिया थी। इस फोटोशूट के लिए rekha और काजोल दोनों की काफी आलोचना की गई और दोनों ही actress को लोगों की नाराजगी का सामना करना पड़ा। बता दें, दोनों ही actress का यह फोटोशूट काफी समय तक चर्चा में बना रहा था। काजोल ने उन्नीस सौ बानवे में bollywood में अपनी शुरुआत की थी और वर्ष उन्नीस में एक ऐसे विवाद में फंस गई थी जिसे वो शायद ही आज तक भूल पाई हो। इसके अलावा एक बार शशि कपूर ने rekha की जमकर बेइज्जती की थी। दोस्तों, बात उस वक्त की है जब rekha की उम्र महज चौदह साल थी। उनका परिवार कर्ज के बोझ तले दब गया था। परिवार को कोई रास्ता नहीं सूझ रहा था। ऐसे में rekha की मां पुष्पावल्ली ने उनकी पढ़ाई छुड़वा दी और काम करने के लिए कह दिया। लेकिन असली मुश्किलें उसके बाद शुरू हुई, जिस वक्त rekha एक अदद रोल के लिए निर्माता निर्देशकों के दफ्तर के चक्कर काट रही थी। उस वक्त उनके पिता जेमिनी गणेशन की तमिल सिनेमा में तूती बोलती थी। वो तमिल सिनेमा के टॉप तीन एक्टर्स में से एक थे, लेकिन न तो उन्होंने rekha की मां पुष्पावल्ली को अपनाया और न ही rekha की कोई मदद की। अलबत्ता कई डायरेक्टर्स, प्रोड्यूसर्स तो rekha को इसलिए साइन नहीं करते थे कि कहीं जेमिनी नाराज न हो जाएं। एक तरफ rekha के परिवार की मुश्किलें बढ़ रही तो दूसरी तरफ उन्हें बमुश्किल कन्नड़ और तमिल फिल्मों में छोटे मोटे रोल मिल रहे थे। इससे इतने पैसे नहीं मिलते थे कि परिवार का गुजर बसर हो सके और कर्ज चुकाया जा सके। इसके बाद rekha की मां ने तय कर लिया वो उन्हें इस इंडस्ट्री से दूर मुंबई ले जाएंगी। rekha मुंबई तो पहुंच गई, लेकिन यहां भी उनके अतीत ने उनका पीछा नहीं छोड़ा। उनके बैकग्राउंड से लेकर शक्लो सूरत पर तमाम तरह के सवाल उठाए जाने लगे। खासकर उनकी मां पुष्पावल्ली और जेमिनी गणेशन के संबंधों का जिक्र कर उन्हें उलाहना दिया जाता। ऐसा ही एक मौका साल 1970 में आई फिल्म सावन भादो के प्रीमियर पर हुआ। फिल्म के डायरेक्टर मोहन सहगल ने तमाम आलोचनाओं को दरकिनार कर इस फिल्म में rekha को साइन कर लिया था। फिल्म रिलीज से पहले मुंबई के मशहूर नोवेल्टी थिएटर में इसका प्रीमियर रखा गया और इसमें तमाम bollywood हस्तियों को आमंत्रित किया गया। प्रीमियर पर फिल्म के हीरो नवीन निश्चल सूट पहने हैंडसम लग रहे थे, लेकिन मेहमानों की निगाह rekha पर टिक गई। तैंतीस इंच की कमर और सांवले रंग वाली rekha बेहतरीन तरीके से नीले रंग का गरारा पहने थिएटर के गेट पर खड़ी थी। इस प्रीमियर पर शशि कपूर भी अपनी पत्नी जेनिफर के साथ पहुंचे थे। वो मोहन सहगल से मिलने के बाद जैसे ही आगे बढ़े, उनकी नजर rekha पर पड़ी और उनके मुंह से निकला, यह मोटी काली और फूहड़ actress कैसे इंडस्ट्री में अपना मुकाम बनाएगी। दोस्तों, बताया जाता है कि शशि कपूर ने यह बात मोहन सहगल से कही थी, लेकिन उनकी पत्नी जेनिफर को एहसास हुआ कि rekha ने यह बात सुन ली है। जेनिफर ये सुन झेप गई। वो कुछ वक्त तक rekha को ध्यान से देखती रही, फिर बात संभालते हुए अपने पति से बोली कि आने वाले वक्त में ये लड़की इंडस्ट्री पर राज करेगी। शशि जेनिफर की बात सुनकर मुस्कुरा दिए। किसे पता था कि जेनिफर की बात सच साबित होगी। सावन भादो जबरदस्त हिट रही। इसके बाद rekha ने एक से बढ़कर एक फिल्में की और इंडस्ट्री में न सिर्फ अपने टैलेंट का लोहा मनवाया, बल्कि खूबसूरती, एलिगेंट और ग्रेस की अलग इबारत लिखी। दोस्तों, इस घटना के बाद एक समय ऐसा भी आया जब खुद शशि साहब ने अपने फिल्म कलयुग में शबाना आजमी को निकालकर rekha को कास्ट किया था। हालांकि शशि साहब को ऐसा क्यों करना पड़ा था, इसके पीछे की कहानी भी काफी मजेदार है। दोस्तों, बताया जाता है कि शशि की पत्नी जेनिफर को शशि कपूर और शबाना आजमी के करीबियों से काफी दिक्कत थी और पत्नी के दबाव के चलते ही शशि कपूर को अपनी फिल्म कलयुग में शबाना आजमी को rekha से रिप्लेस करना पड़ा था। दोस्तों, rekha से जुड़ी एक और बात यह है कि सेट पर एक सीन के लिए डायरेक्टर के कहने पर actor ने जबरन rekha को किस किया। इसका खुलासा कई सालों के बाद rekha ने खुद किया था। rekha ने इंडस्ट्री में बतौर बाल कलाकार 11 साल की उम्र में कदम रखा था। इसके बाद वो 15 साल की उम्र में फिल्म अनजाना सफर में दिखी थी।
इस फ़िल्म से जुड़ा एक किस्सा आज भी मशहूर है। दोस्तों, बताया जाता है कि फ़िल्म के सेट पर हुई इस घटना ने rekha को अंदर तक झकझोर कर रख दिया था। इस घटना का ज़िक्र उनकी biography rekha the untold story में भी किया गया है। यासिर उस्मान की लिखी इस किताब में बताया गया है कि उन्नीस सौ उनहत्तर में आई अनजाना सफ़र की शूटिंग मुंबई के महबूब स्टूडियो में चल रही थी। राजा नवाथी डायरेक्टर और सिनेमेटोग्राफर थे। एक दिन फ़िल्म के हीरो विश्वजीत और हीरोइन rekha पर एक रोमांटिक सीन फिल्माया जाना था। सीन की शूटिंग से पहले इसे लेकर सारी स्ट्रैटेजी बना ली गई। जैसे ही डायरेक्टर ने एक्शन कहा, विश्वजीत ने rekha को बाहों में भरा और उन्हें किस करने लगे। ये देखकर rekha सन्न रह गईं। उन्हें सीन में इस किस के बारे में पहले से कोई जानकारी नहीं दी गई थी। कैमरा चलता रहा, न डायरेक्टर ने कट कहा और न ही विश्वजीत रुके। लगातार पांच मिनट तक वो rekha को किस करते रहे। यूनिट मेंबर्स यह देखकर सीटियां बजा रहे थे। rekha की आँखें बंद थीं और उनमें आँसू भरे हुए थे। इस घटना के बारे में विश्वजीत ने कहा था, ये डायरेक्टर का आइडिया था, इनकी कोई गलती नहीं थी, क्योंकि वो तो डायरेक्टर के निर्देशों का पालन कर रहे थे। ये एंजॉयमेंट के लिए नहीं था, बल्कि सीन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा था। rekha इस सीन के बाद खुद को ठगा हुआ महसूस कर रही थी और बेहद गुस्से में भी थी। इस घटना ने उन्हें बेहद डरा दिया था। दोस्तों, उस समय भी इस खबर ने खूब सुर्खियाँ बटोरी और rekha को इससे काफी ज्यादा फायदा भी हुआ। उसी दौरान अमेरिकी जर्नलिस्ट जेम शेफर्ड भारत आए हुए थे और अपनी मैगजीन लाइफ के लिए स्टोरी करनी थी। उन्होंने जब देखा कि ये किसिंग सीन हर तरफ चर्चा में है तो उन्होंने rekha से बात करने की सोची। rekha ने जब इस बारे में सुना तो उन्हें ये सुनहरा मौका लगा। rekha ने इस मैगजीन में फीचर होने के लिए हामी भर दी। इसके बाद इस मैगजीन की cover story India's kissing crisis के नाम से छपी। इस कवर पर किसिंग की दो तस्वीरें छपी। एक तस्वीर जिस पर विवाद हुआ था और दूसरी किसिंग सीन की तस्वीर rekha और विश्वजीत के इस मैगजीन के लिए क्लिक कराई। इस दौरान तक rekha की कोई फिल्म रिलीज नहीं हुई थी, लेकिन इस मैगजीन की वजह से भारत से लेकर अमेरिका तक उन्हें काफी पॉपुलैरिटी मिली। दोस्तों, कई लोग सवाल करते हैं कि उस समय rekha ने इसका विरोध क्यों नहीं किया था, तो इसके पीछे भी एक कारण है। rekha ने कम उम्र में एक्टिंग इसलिए चुनी क्योंकि उनकी फैमिली काफी कर्ज में डूबी हुई थी। 10 अक्टूबर उन्नीस सौ चौवन को चेन्नई में जन्मी rekha के माता-पिता वैसे तो तमिल इंडस्ट्री के सुपरस्टार थे, लेकिन rekha के जन्म के वक्त उनके माता-पिता की शादी नहीं हुई थी। rekha के पिता जेमिनी गणेशन और मां अभिनेत्री पुष्पावली हैं। बचपन में ही पिता ने उन्हें अपनी संतान के रूप में स्वीकार नहीं किया। बढ़ती उम्र में rekha की मां को फिल्मों में काम मिलना बंद हुआ तो घर के आर्थिक हालात बिगड़ गए। इसके बाद तेरह साल की उम्र में ही rekha को फिल्मों में काम करने के लिए मजबूर होना पड़ा। यही वजह थी कि कम उम्र में rekha अपने साथ हुए इस वाकये को बर्दाश्त नहीं कर पाई और कभी मुँह नहीं खोला। दोस्तों, हैरत की बात तो यह थी कि यह मामला इतना सुर्खियों में रहा, लेकिन तब rekha के सपोर्ट में कोई नहीं आया और ना ही किसी ने इस पर आपत्ति जताई। इसके अलावा भी करियर की शुरुआत में rekha को कई तरह के ताने झेलने पड़े।
rekha ठीक से हिंदी नहीं बोल पाती थी, इस वजह से भी उनका काफ़ी मज़ाक उड़ाया गया। उनके वज़न और रंग को लेकर भी कई तरह की बातें हुई। rekha को खुलेआम काली कलूटी तक कहकर बुलाया गया, लेकिन वो हमेशा चुप रहीं और उन्होंने अपने काम से सबको करारा जवाब दिया। तो दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए।